बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको वेलकम करती हूँ आज की stitching क्लास में। आज की वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत baby frock की का डिज़ाइन जो है वो शेयर करूँगी। ये मेरे पास बड़े अर्ज़ का कपड़ा है, एक शर्ट का पूरी का कपड़ा है बड़े अर्ज़ में, जिसके साथ मैं baby frock बनाऊँगी बच्ची के लिए। ये पैंतीस इंच लेंथ जो है वो मुझे रिक्वायर्ड है इसकी फ़्रॉक की, तो मैं उसके हिसाब से इसकी पहले पेटी उतारूँगी फ़्रॉक की और उसके बाद मैं इसका नीचे वाला बॉटम जो है वो ले लूँगी। पेटी के लिए मैंने 12 इंच जो है कपड़ा जो है उस पर निशान लगाया। 10 इंच जो है वो हमें पेटी की लंबाई जो है वो चाहिए, तो मैंने 12 इंच पे निशान लगाया। 12 इंच में उसकी लेंथ लूँगी उसकी cutting का हक रखते हुए। 12 इंच पे मैंने उसको फोल्ड किया। ये इसके डिज़ाइन है, दोनों साइडों पे लाइनें हैं, बीच में स्पेस है लाइनों की। थोड़ी थोड़ी वक्फे के बाद मैंने लाइनों को इस तरह से एडजस्ट किया है कि ये जो लाइनें हैं दोनों वो हमारे शोल्डर्स के ऊपर आ जाएं। इस तरह से मैंने कपड़े की सेटिंग की है कि ये जो दोनों लाइनें हैं वो दोनों आ जाएंगी। उसको इस तरह से मैंने सेट करके ऊपर नीचे रख के फ्रंट बैक को इसको सेट कर लिया। जो हमारी फ्रंट साइड है उसको मैंने आगे से उसको काज करवा के बटन लगाएंगे, तो इसलिए इसकी मैं पट्टी जो है वो तैयार करूँगी। एक डेढ़ इंच जो है वो अजाफी रखा है फ्रंट साइड का, और जो बैक साइड है वो हमने जो है वो उस हिसाब से इसके सत्रह इंच जो इसकी चेस्ट थी उस हिसाब से मैंने इसको तैयार कर लिया। छः इंच इसका मैंने तीरा लिया है और साढ़े सात इंच इसका शोल्डर है। इस तरह से मैंने इसकी ये पेटी की cutting जो है वो कर ली। यहाँ से हमने इसके शोल्डर्स की cutting की, साथ हमने ऊपर से इसकी थोड़ी सी रेप कटाई की और पेटी हमने अपनी तैयार कर ली। फ्रंट साइड जो है हमने इसको अंदर की तरफ पट्टी जो है वो फोल्ड करनी है, वो मैंने एक इंच जो है वो अजाफी रखा है नीचे वाले से, और ये इस तरह से मैंने इसकी रेप cutting कर दी। और ये फ्रंट इसकी फ्रंट साइड जो है उसकी थोड़ी सी आगे से डीप कटाई की। ये cutting हो गई। ये फ्रंट साइड जो है इसको अब हम बीच में से हाफ हाफ कर लेंगे, जहाँ से मैंने इसकी पट्टी जो है वो तैयार करनी है। इसका मैंने इसके अंदर ही स्पेस हक रख लिया था फोल्डिंग का। ये इस तरह से हम दोनों तरफ से पट्टियाँ तैयार कर ली। और ये जो मैं आपको बता रही थी कि इसकी डिज़ाइनिंग जो है लाइनों की, वो मैंने इस हिसाब से एडजस्ट की कि ये दोनों लाइनें हमारे शोल्डर्स के ऊपर आ जाएं। इस तरह से मैंने इस कपड़े की cutting की। ये अब हम यहाँ से इसका फ्रंट साइड का जो है वो गले की cutting करेंगे। ढाई इंच एक साइड को और तीन इंच एक साइड को मैंने डीप जो है वो तीन इंच किया और ढाई इंच मैंने साइड से इसकी cutting की है। और गोल गले की इसकी इस तरह से cutting करके ये ऊपर नीचे रख के हम इसको कच्चा कर लेंगे। ये मेरे पास गोटा है सिल्वर कलर में। इसको मैंने ये जो लाइनें हैं हमारी इसके ऊपर जो डिज़ाइनिंग बनी हुई है उसके ऊपर ऊपर मैं चार लाइनें इस तरह से लगाने लगी हूँ गोटे की। ये इस तरह से हम इसके ऊपर ये चार लाइनें जो हैं वो गोटे की लगा देंगे।
लगाने के बाद इसको ऊपर नीचे रखने के बाद ये इसकी साइड की तीरे की जो है वो सिलाई लगाएंगे तो ये हमारी फ्रंट बैक जो है वो आपस में जुड़ जाएगी। अब हम अपनी पेटी फ्रंट ये जो तैयार किया पेटी इसको साइड पे करते हैं और नीचे से हम अपनी जो बॉटम है इसका या घेरी है वो हम इसकी तैयार करने लगे हैं। मैंने 20 इंच जो है वो इसकी लेंथ ली है घेरी की, नीचे की तरफ इसकी लंबाई जो है 20 इंच ले रही हूँ और खुलाई मैंने इसकी पूरा जितना अर्ज़ हमारे पास था वो मैं पूरा इसका अर्ज़ ले रही हूँ। तकरीबन 45 के इंच इसका था अर्ज़, वो मैंने पूरे का पूरा ले लिया। लेकिन इसकी भी मैंने cutting इस तरह से की कि इसके साइड से बाजू का कपड़ा थोड़ा सा मैंने उतार लिया। ये इतना सा कपड़ा मैंने बाजुओं के लिए उतार लिया। बाकी कपड़ा ये जो मेरे पास आया है इसको मैंने हाफ हाफ कर लेना है फ्रंट बैक इसकी तैयार करने के लिए। इस घेरी के ये दो पल्ले जो हैं वो तैयार कर लिए। अब हमने इसकी ये जो है इसकी ऊपर से बारीक फोल्डिंग करनी है। अगर आपने इसको पीको करवानी है तो पीको करवा लें, अगर आपने बारीक इसको ऊपर से फोल्ड करना है तो वो कर लें। मैं इसको बारीक फोल्ड करने लगी हूँ। बारीक फोल्ड करने के बाद मैंने दो सिलाइयाँ लगा के प्लेट डाल इसकी चुनट डालनी है। एक सिलाई के साथ चुनट नहीं डाली बल्कि डबल सिलाई मैंने पैर का स्पेस डालते हुए दो सिलाइयाँ लगाई हैं और उनको मैंने खींचने के बाद इस तरह से इसकी चुनट जो है वो तैयार करूँगी। ये देखें इस तरह से इसकी चुनट जो है वो तैयार हो जाएगी। इस तरह से बहुत नीट इसकी चुनट तैयार होगी और एक इक्वल साइज़ में इसकी चुनट जो है वो तैयार होगी। अब मैं इसके ये ऊपर रख के इसकी सिलाई लगाऊंगी, क्योंकि मैंने ऊपर से इसको फोल्ड कर लिया इसलिए मैं इसको ऊपर रख के सिलाई लगाऊंगी। बाहर की तरफ रखते हुए ऊपर से चुनट जो है नज़र आएगी और इस सिलाई के ऊपर मैं ये वही गोटा जो है ये ऊपर इसके भी लगा दूंगी इस तरह से। ये मैंने इसको तैयार कर लिया। फ्रंट बैक के साथ मैंने इसकी घेरी जो है वो जोड़ दी है और उसके ऊपर ऊपर रखते हुए सिलाई लगाई है और उसके ऊपर से मैंने ये गोटे की लाइन लगा ली। अब इसके नीचे एक और फ्रिल हम नीचे लगाने लगे हैं, तकरीबन 5-6 इंच की फ्रिल जो है वो एक और जो इसका आगे से कपड़ा बचा था वही मैंने डबल किया है। छः ये अर्ज़ इसका पूरा जितना था वो सारे का सारा मैंने ले लिया है और जो इसकी चौड़ाई है वो हम ले रहे हैं पाँच साढ़े पाँच इंच इसको तैयार हमें चाहिए। तो ये मेरे पास तकरीबन 16-17 इंच कपड़ा था जिसको मैंने फ़ोल्ड किया और करने के बाद ये मेरे पास पाँच साढ़े पाँच इंच का फ्रिल जो है वो निकल आएगी। ये इस तरह से इसको मैंने हाफ हाफ कर लिया और सेम उसी तरह से इसको भी हम फोल्ड कर लेंगे। बारीक फोल्डिंग कर लें, चाहे आप पीको कर लें, जो आपको अच्छा लगता है वो आप इसके ऊपर करके और डबल चुनट इसके ऊपर डाल के तो इसी तरह से इसको भी उसके साथ अटैच कर लें।
ये दोनों को इस तरह से फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद ये इसको डबल चुनट मैंने डाल दी। डबल चुनट डालने के बाद नीचे हमने उसी फ्रॉक के नीचे इसकी फ्रिल जो है वो अटैच कर दी। ये देखिए, ये फ्रंट बैक के साथ एक फ्रिल जुड़ चुकी है, इसकी पेटी जो है वो लग चुकी है। अब इसके साथ हम ये नीचे वाली फ्रिल जो है वो और इसके साथ इसी तरह से ऊपर रख के ही इसको लगाएंगे। ऊपर रख के ही इसको इस तरह से सिलाई लगानी है और इसके ऊपर भी उसी तरह से हमने गोटा पट्टी जो है वो लगा देनी है। ये हमने सारे नीचे आगे और पीछे गोटा पट्टी अटैच कर दी और फ्रिल जो है वो इसके साथ अटैच कर दी। अब हम इसकी साइडों की सिलाई लगाएंगे। दोनों तरफ से साइडों की सिलाई लगाने के बाद नीचे से अपना जो है फ्रॉक इसको गोल करके फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसकी स्लीव्स तैयार करते हैं। जो साइड पे मैंने कपड़ा cutting करके रखा था, ये मैं वो कपड़ा यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ मैं इसकी स्लीव्स तैयार करूँगी। साढ़े सात इंच मुझे कंधा जो है उसका रिक्वायर्ड है, तो मैंने साढ़े सात को ये डबल करते हुए कि इस तरह से मैंने बाजुओं को का कपड़ा निकाल लिया है और तकरीबन आठ साढ़े आठ इंच ये इसकी फ्रंट है, लंबाई है बाजू की। इसकी हम cutting करते हैं अपने बाजुओं की और cutting करके रेब इसकी इस तरह से कंधे की cutting की, आगे से ये इसकी काट छाट फ्रंट से की और इसकी थोड़ी सी फ्रंट से रेब कटाई करके हमने अपने बाजू की cutting कर ली और इसके साथ हम इस तरह से अटैच कर लेंगे। ऊपर वाली साइड पे हम दो तीन चुने डाल देंगे और फ्रंट साइड पे भी मैं इसी तरह से फोल्ड करने के बाद इसके चुनटे डाल दूँगी। और ये देखें, ये हमारे बाजू जो है उसके साथ अटैच हो गए। अब मैंने वाइट कलर का कपड़ा लिया है जिसके साथ मैं इसके गले के ऊपर मगज़ी तैयार करूँगी। पहले मैं इसका जो बैक गला है उसकी भी थोड़ी सी कटाई करूँगी डीप गुलाई में। फ्रंट की हमने पहले कर ली थी, अब ये बैक की भी हम थोड़ी सी कटाई करेंगे और कटाई करने के बाद थोड़ी सी बोट शेप में इसकी मैंने cutting की है। और ये मैंने डबल कपड़ा लेके रेब कपड़ा लिया है डबल, और उसके साथ मैंने इसकी मगज़ी जो है बाहर की तरफ निकाल के लगा दी है। बाहर की तरफ निकाल के मैंने मगज़ी ऊपर रख के लगा दी। अब मैंने हाथ से इसके काज बना लिए कमीज़ के अंदर। चार बटन मैं इसके अंदर लगाऊंगी। मैंने दो जो हैं वो काज बनाए हैं, दो मैं उसी तरह से इसके ऊपर लगा दूंगी। वो ऐसे ही महसूस होगा जैसे हमने काज किए हुए, लेकिन उसके ऊपर ही लगा दूंगी। और दो बटन जो हैं वो मैंने काज करके लगा दिए हैं ताकि वहाँ से गला जो है वो आसानी के साथ पहना जा सके फ़्रॉक। और ये देखें, ये हमारा फ़्रॉक कितना खूबसूरत तैयार हो गया और कितना नीट बना है और कितना प्यारा लग रहा है। बस थोड़ी सी इसकी होती है मेहनत, और ये आप तैयार करें अपने बच्चों के लिए घर में और देखें कितना प्यारा लगेगा। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।